नमस्कार किसान भाइयों, आपके अपने YouTube channel farmer Govind singh Dangi में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं कि हमारी धान रोपाई का समय लगभग पूरा हो चुका है और किसान भाई धान को सभी पोषक तत्व समय समय पर दे भी चुके हैं, लेकिन मुख्य समस्या आ रही है तना छेदक, पत्ता लपेटक और शीथ ब्लास्ट रोग जैसी समस्याओं का सामना किसान भाइयों को करना पड़ रहा है। तो किसान भाइयों, इसके लिए मैं आपको बहुत ही सस्ता और सरल तरीका बताऊंगा और उस दवाई का नाम भी बताऊंगा जिससे ये रोगों को आप रोकथाम कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, जानकारी देने से पहले आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि हमारे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को दबाएं, जिससे आपको समय-समय पर जानकारी मिलती रहे, वह भी बिल्कुल फ्री। तो किसान भाइयों, धान में तना छेदक और पत्ता लपेटक का अटैक आ चुका है, तितलियां, अंडे और लार्वा दिख रहे हैं, नुकसान कर रहे हैं। रोकथाम के लिए दो सिस्टमेटिक जो दवाइयाँ मैं आपको बता रहा हूँ, उनमें इमामेक्टिन बेंजोइट 100 ग्राम प्लस कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले लीजिए। इसमें पानी आप 180 से 190 लीटर पर एकड़ ले सकते हैं। इनका खर्चा मात्र आपको 450 रुपये देखने को मिलेगा। साथ में शीथ ब्लास्ट की बीमारी के लिए थायोफ्लूजामाइड पल्सर 160 एम एल प्रति एकड़ ले लीजिए। इसका कुल खर्चा 370 रुपये प्रति एकड़ दिखेगा। और मुख्य रूप में आपको बता दूं कि PR 114 हाइब्रिड के लिए बेस्ट कॉम्बिनेशन है और भी सभी प्रकार की धान में आप इसको डाल सकते हैं और अच्छा और लंबा रिजल्ट कम खर्चे में देख सकते हैं। और जो basmati अभी छोटी है, पल्सर फंगिसाइड की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ तना छेदक और पत्ता लपेटक के लिए अगर आप डालना चाहें तो इमामेक्टिन बेंजोइट साथ में कार्टेप एस पी पचास का स्प्रे ही काफ़ी है। तो किसान भाइयों, ये तना छेदक जो बीमारी है और पत्ता लपेटक बीमारी है, अगर इसको समय पर नियंत्रण नहीं किया गया तो ये हमारी धान को बहुत ही नुकसान पहुंचा देती है और हमारी धान को कमज़ोर कर देती है, जिससे हमारे उत्पादन में बहुत ही ज़्यादा कमी देखने को मिलती है। तो किसान भाइयों, इसके लिए आप ये सिस्टमेटिक दवाइयाँ डालकर इस रोग की रोकथाम समय पर कर सकते हैं। और किसान भाइयों, साथ ही मैं आपको बता दूं कि हमारे इस चैनल पर खेती से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी दी जाती है। अगर आप खेती से संबंधित कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं आपको वही वीडियो बनाऊंगा। धन्यवाद।